इजराइल gaza का बाजा बजा रहा है, लेकिन किसी को हिम्मत नहीं कि टांग अड़ाए। चारों तरफ से मुस्लिम देशों से घिरा इजराइल अरब के खलीफाओं को लड़ने से कौन रोक रहा? gaza में हर दिन जा रही हजारों की जान, तुर्की से लेकर सऊदी तक बस बातों से लड़ रहे क्यों? इजराइल इस लड़ाई को अपने अस्तित्व की लड़ाई बना चुका है। इजराइल ये जंग आखिरी जंग की तरह लड़ रहा है। इजराइल ने सात अक्टूबर को जो झेला, उसके बाद से gaza का हश्र दुनिया देख रही है। इजराइल ने gaza की जमीन पर जितनी मिट्टी है, उससे कहीं अधिक बारूद भर दिया है। सात अक्टूबर से पहले का gaza और उस तारीख के बाद वाला gaza बिल्कुल अलग है। सात अक्टूबर के हमले में 1200 इजरायली अपनी जान गंवा बैठे, लेकिन उसके बाद से जो gaza में लोगों के मरने का सिलसिला शुरू हुआ है, वो रुक नहीं रहा। दुनिया के देश इजराइल से गुजारिश कर रहे हैं, लेकिन इजराइल रुक नहीं रहा। इजराइल अगले सौ सालों तक खुद पर होने वाले संभावित खतरे को आज ही तबाह कर देना चाहता है। एक रिपोर्ट की माने तो gaza में अब तक ग्यारह हजार लोग अपनी जान गंवा चुके हैं, लेकिन इजराइल के बदले की आग शांत नहीं हो रही। इजराइल जिसकी आबादी महज एक करोड़ है, वो हर वो हर तरफ से मुस्लिम देशों से घिरा है, लेकिन किसी अरब देश की हिम्मत नहीं हो रही कि वो इजराइल से पंगा ले। इस्लाम और उसके मानने वाले दुनिया भर में यह सवाल पूछ रहे हैं कि अरब के देश शांत क्यों हैं? अरब के देश इजराइल का गुस्सा देखकर खौफ में आ गए हैं। वो gaza के लोगों के लिए जुबानी जमा खर्च से ज्यादा कुछ नहीं कर पा रहे। वो इजराइल को गीदड़ भपकी जरूर दे रहे हैं, लेकिन कोई भी इजराइल से सीधे युद्ध में उलझने की हिम्मत नहीं कर पा रहा। इजराइल की मिलिट्री ताकत और उसके जुनून का अंदाजा अरब देशों को है। साठ के दशक में छह दिन का युद्ध अरब देश भूले नहीं हैं, इसलिए कोई भी इजराइल से सीधे नहीं उलझ रहा। gaza के मुसलमान अरब देशों के भरोसे बैठे हैं, लेकिन अरब के देश आंख पे पट्टी डाल चुके हैं। gaza पर अरब रीजन में सबकी अपनी डफली, अपना राग है। gaza का राजनीतिक लाभ सबको चाहिए, सबको उम्माह का लीडर तो बनना है, लेकिन इजराइल से लड़ने की कुव्वत किसी अरब देश में नहीं है। इजराइल अपने दुश्मनों को चाहे वो जहां छिपे हों ढूंढकर खत्म करता है। अरब के देश ये सब जानते हैं, इसलिए कोई हिम्मत नहीं जुटा पा रहा। hamas के पीछे ईरान है, लेकिन ईरान की हैसियत नहीं है कि वो इजराइल से सीधे जंग लड़ जाए। ईरान अगर युद्ध भी लड़ता है तो अरब की बड़ी ताकत सऊदी उसका समर्थन नहीं करेंगे। ईरान और hamas जानते हैं कि gaza पर अरब के देश आपस में ही बटे हुए हैं, इसलिए ईरान चाहता है कि मौजूदा युद्ध मुसलमान बनाम गैर मुसलमान का युद्ध हो जाए। अल अक्सा मस्जिद का इस्लाम में वही महत्व है जो सऊदी के काबे का है, लेकिन सऊदी जैसे देश अल अक्सा पर मुस्लिम कब्जे को लेकर कभी मुखर नहीं रहे। इसका कारण है कि सऊदी को लगता है कि इससे उसके यहाँ आने वाले मुसलमानों की संख्या में कमी आ सकती है, तो सऊदी अरब के लिए अल अक्सा पर मुसलमानों का कब्जा ना हो, ये फायदे का सौदा है। इजराइल जब तक अपने मिशन में कामयाब नहीं होता है, वो gaza में नरक के दरवाजे को बंद नहीं करेगा और अरब के देश इजराइल का कुछ बिगाड़ नहीं सकते। Bureau report, leading Bharat TV.